जाहिंद नमस्कार मैं सितंद्र कुमार साथियों जैसे कि आपको पता है कि यूपीट पुलिस रेडियो असिस्टेंट हेड अपरेटर और अकसाप तीनों का एक जाम हो चुका है और एंस्वर की भी आ चुकी है और रिजल्ट की वेट करते करते तीन चार महिने हो गए तो क्या इसका रिजल्ट नहीं आएगा और आएगा तो कितनी कट आप जाएगी क्योंकि वेकेंसी जो है बहुत कम कम है तेरस चुबहतर रेडियो असिस्टेंट की है उसी तरह से औरकसाप की 900 के सम्थिंग है और हेड अपरेटर की भी ऐसी ही लगबग है टोटल मतलब तीन मेजर से नीचे हिस पूरी वेकेंसी सिमट जाती है छात्रों के संख्या 5 लाख देखने को मिलती है हलाएं कि इसमें 10 गुने जितनी वेकेंसी है उसकी 10 गुने ये 20 गुने ही छात्र फिजिकल के लिए बुलाया जाएंगे तो उनकी कट अप क्या रहने वाली है अलग अलग पुलिस भरती बोर्ड और सिपाही जो भी है चुनाव कराने में लगे हुए है जितनी जल्द जल्द इनकी चुनाव होती है उतनी जल्द जल्द इगर हमारे एक ज्याम होती तो साइध हम लोगों को भी कोई परसानी नहीं जलना पड़ता है हलाएं कि अभी भी आगे आप सही है वो फिजिकल की तयारी करें क्योंकि सो कोस्चन्स की नंबर एक सो साथ थी एक कोस्चन्स धाई नंबर के हैं टोटली आपके कितने नंबर बन रहे हैं आप एड़ कर सकते हैं 120 में धाई सो मल्टिप्लाई करेंगे 240 और 60 300 के आसपास यानि रेडियो असिस्टेंट में जेनरल की कटाफ 300 नंबर तक जा सकती हैं और OVC की भी उतनी ही रहेगी लगभग क्योंकि एक कोस्चन्स मतलब धाई नंबर का डिफ्रेंट है 120 कोस्चन्स रहे या 119 कोस्चन्स रहे यही रहने वाली है OVC की भी S.E.S.T. में थोड़ी सी डिफ्रेंट देखने को मिल सकती हैं उनके 115 पर हो सकते हैं 112 पर भी हो सकते हैं EWS के भी कोस्चन्स जो है 115 116 के आसपास जितने सही रहेंगे उनको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा Final Cut-Ap की कोई गारांटी नहीं है Final Cut-Ap जो है Number of Candidates के Physical Qualify के उपर डिपेंड करता है क्योंकि बहुत सारे Candidates कईने कई सलेक्ट भी हो रहे हैं तो आलो भर जो हैं जितने जितने आपको बताया हूँ मैंने उतने हैं तो आप फिजिकल की तयारी करें Radio Assistant, Head Operator and Workshop और भी कोई समस्या लग रही है तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं अभी 4 जुन के पहले कोई सरकारी Official Update नहीं आएगी हलांकि जिनको अपना मतलब खाली समय है तो अपना फिजिकल होगारा जो हेल्दी है जादे तयार कर सकते हैं उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ठेक बाकी अब पलपल के अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं उसी तरह से मिलेंगे जैसे आपटेट आपको बताये जाएंगे धनिवाद